Class 10th math question paper. देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, जैसे कि आप देख रहे हैं 60 नंबर क्वेश्चन। इसके पहले वाला क्वेश्चन जो है मैं पिछले वीडियो में बताया हूँ, आप देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होगा। जैसे देखिए फार्मूला होता है सेक स्क्वायर थीटा और माइनस टेन स्क्वायर थीटा बराबर 1 होता है। तो हम इसको लिख सकते हैं सेक स्क्वायर थीटा माइनस है टेन वाला इधर कर देंगे तो हो जाएगा 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा। तो 1 प्लस टेन स्क्वायर थीटा किसके बराबर हो रहा है, तो सेक स्क्वायर थीटा के। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा आपका, सेक स्क्वायर थीटा। ठीक इसी प्रकार जो है आपका होता है कोसेक स्क्वायर थीटा और माइनस कॉट स्क्वायर थीटा। तो 1 प्लस कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कोसेक स्क्वायर थीटा, तो आंसर हो जाएगा डी नंबर। साइन ए बराबर रूट थ्री है और टू है, तो आप इसको लिख सकते हैं साइन ए बराबर, साइन ए बराबर, तो साइन ए बराबर हम लिख सकते हैं इसको साइन ए बराबर रूट थ्री और दो गुणा में है तो आके बटा में हो जाएगा। तो साइन ए बराबर, तो साइन ए में कितना का ये मान है, तो आपका 60 डिग्री का मान होता है रूट थ्री बटा दो, तो हो जाएगा 60 डिग्री आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका कॉस ए बराबर चार बटा पाँच। तो कॉस ए बराबर, तो कॉस ए बराबर फार्मूला क्या जानते हैं, बी बटा एच। तो बी का मान हो जाएगा 4, एच का मान हो जाएगा 5। तो हम निकाल लेंगे पी, पी निकाल लेंगे, ऑन द रूट फार्मूला होता है H square minus B square, मान इसमें रख लेंगे तो आ जाएगा आंसर इसका 3 आ जाएगा। ठीक है, 3 आ गया। तो टेन ए का मान बताना है, तो पी बटा बी, तो तीन बटा चार, आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। अगला क्वेश्चन देख लीजिए क्या है, पाई बाई थ्री है, तो देखिए कॉस हो गया और पाई का मान होता है 180 डिग्री और बाटा 3, तो हो जाएगा 60 डिग्री। तो कॉस 60 का मान जो है एक बटा दो होता है, तो आंसर हो जाएगा एक बटा दो। अगला क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। अगला क्वेश्चन है साइन नब्बे माइनस तैंतालीस, कुछ भी हो तो साइन नब्बे माइनस थीटा, तो कॉस थीटा होता है फार्मूला, ये आपका कॉस थीटा होता है। कॉस थीटा होता है तो थीटा के जगह पर क्या है, थीटा के जगह पर आपका 43 है, फोर्टी थ्री है, तो थीटा की जगह आपका फोर्टी थ्री होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर क्या है ऑप्शन में नहीं है, इसका मतलब मिस्टेक कर दिया है। फोर्टी यहाँ पर थ्री बना देंगे, फोर्टी थ्री होगा इसका आंसर, ठीक है, कॉस फोर्टी थ्री हो जाएगा। अब देखिए निम्न में जीरो किसके बराबर है, किसका मान जीरो होता है, तो कॉस नब्बे का मान जो है जीरो होता है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है हमारा साइन साठ माने साइन थीटा किसके बराबर है, तो sine theta into cosec theta बराबर एक होता है, sine theta into cosec theta, तो साइन थीटा बराबर बटा में चल जाएगा कोसेक, तो हो जाएगा एक बटा cosec theta. Sec square theta minus one जो है टेन स्क्वायर थीटा फार्मूला होता है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है sec square minus tan square theta, formula होता है ये एक होता है इतना बराबर। अब देखिए टेन थीटा बराबर लिख सकते हैं वन बटा रूट थ्री, क्योंकि ये गुणा में है तो बटा में हो जाएगा, तो टेन थीटा में एक बटा रूट थ्री जो है आपका तीस डिग्री का मान होता है, तो आंसर हो जाएगा हमारा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका अगले वीडियो में बताएंगे। दस क्वेश्चन आपको हम एक वीडियो में बताए हैं जो कि वी वी आई है, ट्रिगोमेट्री से है। ट्रिगोमेट्री का ही क्वेश्चन जो है अगले वीडियो में फिर आपको हम बताएंगे।